प्रिपरेशन कर वी तो इक सब्जेक्ट वो छी कि मां कोई बुक न वाचों तो पन चाले तो प्रिवियस लिए पेपर्स जराक एथीक्स न जो इनले जो ए मां कि वाँ टम्स पूईचाँ जराक इंटरेट ऊपर सर्च कर सो तो चालि जासे कोई एक वोक वाच वी जरूरी न तोज आपड़े अल्टीमेटली प्रगति करी शक्षू। बे टाइप ना लोको होई एक केवाई आइडियलिस्ट एक केवाई प्रैग्मेटिस्ट। एटले आदर्श वागी प्रैग्मेटिस्ट एटले व्यावारीक। आइडियलिस्ट लोको चालती वक्ते पन पोताना आदर्शोनों चुके नई आ कामू नयज करूं। अने प्रैग्मेटिक लोको सुवीचारे के अतियारे आ काम करवा माटे आटली बान चोड़कर वीजरूंई छे सिद्धान्तों मान। नेक्स्ट क्वेश्चन पुईचो जे ब्रष्टाजारना आरोपोने टाडवा माटे गणी वक्त जाहेर सेवको काई नीड़न यसमोलिये स्टेटस को जाडवी राके। नेक्स्ट क्वेश्चन छे क्लाइमेट जस्टिस उपर। नमस्ते मित्रों, अपड़ी GPSC क्लास वन मेंज पेपर सल्लूशन नी सिरीज कंटिन्यूड छे। आज वीडियो छे गया वर्षे, जुलाई 2021 मा लेवाएली मेंज ना पेपर 2 नो, जी एस पेपर 2 नो, जेमा पॉलिटी, पॉलिक अडिमिनिस्ट्रेशन अने एतिक्स, एवा त्रण सब्जेक्ट होई छे, बंदारण, कंस्टिटूशन, जाहरवाई वाट अने नितिशास् आने एमा बेला बे सेक्षन अपड़े सल्व करीने मुकी दीदा छे, एना वीडियो नी लिंक या क्या कावी जासे आ लेक्चर पछी, नो जोई वोई तो जोई ले जो डिस्क्रिप्चन मा पन लिंक पड़िये से, जी एस वन अने से ना पेपर सोलूशन पन मुकी दीदा आजे डिस्क्रिप्चन मा लिंक पड़िये से, जोई ले जो, खूब सारा सोलूशन छे, आने एनी पेला नी क्लास वन नी में इसना पेपर सोल्व करीने बदा मुकी दीदेला छे, तो आगडवदी आपड़े जी एस पेपर 2 मा जे त्रिजो सेक्षन छे, एचे एथिक्स नी तीशास्त्र नो, बहुँ इंट्रेस्टिंग सब्जेक्ट होई छे, आने खरे खर मने पुछो के एथिक्स नी प्रिपरेशन कहीरी ते करवी, तो आए एक सब्जेक्ट हो छे के मा कोई बुक न वाचो तो पन चाले, आने बे वकत यूपीसी मैं सापेली छे, जे बे प पर मां एक ए बुक न थी मां चेली, प्रेक्टिकली कहुछू, एससे आने एथिक्स वाडा मां, अने एनू कारंट छे क्या सब्जेक्ट जेवो छे के तमारा मगजनी फ्रेशनेस केटली सारी छे, ए चेक करवा मांटे नू पेपर छे, अने पिला करॉप्ट मेंटालिटी वड़ा छोक्राओ होई, कि जे कोपी-पेस्ट करी ने बहुत सारू गोखी लेता होई, पच्छी MNM छापी नाक्चा होई, पच्छी आवी अने पाच्छा सिस्टम आवी ने करप्शन फेलावे, तो एवा छोक्राओने वीड आउट करवा मांटे, एवा छोक्राओने नो उठावी ने जोईलो, पेपर सॉलूशन अपने मुखेला चे जोईलो, तो अमारी स्टाइल छे के तमने मॉडल आंसर की देता आज नती, क्या रहे, मने घणा स्टूडन्स कमेंट मां किये छे, के मॉडल आंसर की आपो, हूँ तमने खाली एक जे पर टोपीक होई, एनू स आंसर की आपी देज, तो मारा वीडियो जेटला लोगो जोता है, बदाना आंसर सरका जासे, तो तमने थासे के मेनत करो चो, पर अल्टिमेटली सूता से, मेरीट मां तो पाच्छा फाइट अजरे से, एकले, अन्यमारे जोई है छे के तमने तमारी थिंकिंग एबिलेटी, कोगनेटिव स्किल्स वदारों, तो प्रिवियस यर्ज ना पेपर्स जराक एथिक्स ना जोईले जो, एमां केवा केवा टर्म्स पूइचा जे, एवा टर्म्स जराक इंटरनेट उपर सर्च कर सो, तो चाली जासे, कोई एके बुक वाच्वी जरूरी न थी, वाच्वी त तो आगडवधिये पेलों क्वेश्चन, एथिक्स ना अने पेपर ना अग्यार मों क्वेश्चन जे, हितनो टकराओ सम्झाओ, explain conflict of interest, अने जाहर संस्थाओ मां ते केविरी ते टाडी शकाय ते नीचर चा करो, discuss how to avoid it in public institutions, खासकरी ने सरकारी संस्थाओ मां, जाहर संस्था गया, department थे गया, IAS क्यो, IPS क्यो, public companies क्यो, एमा, conflict of interest नो एक बहुं मोटो problem होई, आने, conflict of interest नो सौथी पहला तो मतलब पूई छोचे, तो ए जोई लई है, के एवी वस्तु छे, के जेमा, एक व्यक्ती नी वफादारी बेज जगी आए, एक साथे ठाती होई, ओके, two relationships competing with each other for person loyalty, जेम के तमें भारत सरकार नी नोकरी करता हो, तो तमें प्रतिबद होई, जो भारत सरकार नो हित करवा माटे, भारती जनता नो हित करवा माटे, साथे साथे कोई कंपनी नी नोकरी पन करता हो, कोई contract होई, तमारों पोता नो बिजनेस होई, तो तमारी वफादारी बेज जग यह जासे कंपनी कंपनी ना फाइदा महं अने भारत सरकार मत तो क्या डिसी सरकार नो फाइदों कंप्रमाईस था कोई माणस यंगल उन सरकार करा उचा है तो यहां सरकारी एंगल थी इज पूछाई जे के जो तमें कोई कंपनी ना हीत माटे सरकार नू नुकसान करता हो तो तम ने शुकाम राखवा जो बिजी वस्तू एवा मानसो आवी गया होई तो एने कई रीते टाड़ी शकाई चानक किया नू एक उदाहरन छे आवा बदा तिंकर्स जरूर माँच वा हां एथिक्स ना पेपर माटे चानक किया छे पच्ची आगड छे बिजा तिंकर्स की देला छे गांधी जी छे स्वामी वेकानन छे बाबासाय बांबेड कर छे गणा हजी प्राचीन माजे इशको छो मोडन मावी शको छो फोरेन ना तिंकर्स लाई शको छो माकिया वेली छे सुन जूर छे अगड उदारन वापेला छे एरिस्टोटल प्लेटो फिलोसोफी ना चोकराओने आमाबव मस्त थाई जाई सोशोलोजी ना चोकराओने मस्त फाइदो थाई शके पोलिटिकल साइंस एटली असंभव छे एटली इंपोसिबल छे जेटली तमे तमारी जीवुपर मदमुईकू और इमदनो तमने स्वाद नो आवे ओके एटली असंभव वाद छे या के मानीलो कोई चमें के मानीलो टूथ एंडेर माचेलेंज लगाई भी होई के जीवुपर मदमुकू आट करतू काडी नाखवान। और इमदनो तमने बिल्कूल पन अटलोग पन रती भर स्वाद नो आवे पोसिबल छे के नई तो एटलो जीमपोसिबल छे के कोई सरकारी नो कर सरकारी संपत्ती नो उप्योग पोताना व्यक्ति गथित माटे नो करतो होई चानके बो अदर् तमें जो सरकारी जोग करता हो अने त्यानी स्टेशनरी नो प्योग पोताना माटे करो तो एट व्यक्ति गथित माटे उप्योग करे लोके राई आदर्श्थिती थाई गई समधी शक्या चिये अई या वाद चाले चे कोंफ्लिक्ट ओफ इंट्रेस्ट नी आगर जेवीरीते माचली नदी माथी केटलू पाणी पी गई एनो हिसाब नो लई शकाई एवीरीते सरकारी करमचारी ए सरकारी केटली संपत्ति नो प्योग पोताना माटे करी नाई खो ए नकी नो करी शकाई पर आवर अगेन बरने सिमिलर उदाहरणों चे उदाहरं सु आए कॉन्फ्लिक्ट ओफ इंट्रेस्ट नो मतलब सु थाई के एक तो तमारों पोतानों कोई कॉंट्रेक्ट चालतो होई सरकार साथे औने तम्हें एवी पावरफुल पोजीशन ने चो के जेना थी एक कॉंट्रेक्ट तमने मढी शके अत्वा तमने तमारा ओडखीताने कॉंट्रेक्ट मढी शके बराबर घनी जगिये था तू होई कोई मानीलियो बोड ना अध्यक्ष होई कोई कमीशन ना चेर्मेन होई अने अवे एन ना माटे कोई कंस्ट्रक्शन नू काम करावानी जरूर पड़े कोई कॉंप्लेक्स बनावानी जरूर पड़े तो एक कॉंप्लेक्स बनावानों कॉंट्रेक्ट कोने आई पो तो के चेर्मेन साइबना सग्गा बाई जे कंस्ट्रक्शन नू काम संबाड़े छे अथवा चेर्मेन साइब नी पोतानी कंपनी छे कंस्ट्रक्शन नी अने एने कॉंट्रेक्ट आपी दी दो तो कॉंफ्लिक्ट ओफ इंट्रेस्ट थे हो तमें सिधी वाद छे के वदूपई साइपा से आखाडा कान कई रहा से कॉलिटी मां कॉंप्रोमाइस था हो से तो जो यू नहीं होई वगेरे वगेरे तमारों पोतानों प्राइवेट बिजनेस होई इज फिल्ड मां अने तमें सरकारी कोई जॉब करता हो मानी लोग कलेक्टर छे एनों पोतानों प्राइवेट बिजनेस चे मामलगदार चे एनों प्राइवेट बिजनेस चे मामलगदार कंपनी ना मालिक कोण तो के फलाना एकस वाई जेड लखा भाई काड़ा भाई बुरा भाई कोण छे साइन कोण करे जे तो के मामलत दार पोते तो गोतवा जाओ तो मडे नहीं लखा भाई लखा भाई इनको ये जोया नो एक बेजना जोया ओई कई दे हाँ जोया ता ठीक छे तो ना नी ये वी बले बागी दारी पेडी ओई सोरी प्राइवेट इंडिविजुल प्रोप्राइटर्शिप ओई ताई शके पोसिबल छे बिजु एक के वाई insider trading के वाई छे आपड़े भारत मां बहुँ स्ट्रिक्ट काईदा न थी अमेरिका मां बहु स्ट्रिक काईदा छे ना माटे के inside information जो तमें leak करी नाखो अत्वा कोई बिजी कंपनी ने खाली information देता हो तमें बेठा चो मानिलो कोई सरकारी बैंक ना तमे chairman छो अत्वा कोई महत्तो पुन position उपर छो पेली एक scam करी ने serial आई वी थी web series तो एमाजे सरकारी बैंक ना करमचारियों जे काम करता था inside information आप था या मावी शके conflict of interest जे गिफ्ट आपे अगें इस serial माँ बताए उतू के बाई सरकारी करमचारी इस समय ना सरकारी करमचारी फ्लाइट नी टिकेट न पोसाती आने फ्लाइट मां आउजा करी रीते शके तमें मानीलो कोई गामना SP छो तो बहु मोंगी गडिया लोई पेली आपड़े Swiss watch के बहु मोंगी लगजरी गाड़ी के wife माटे गुची नू पर्स अवे इस तमने पोसाई नो शके पेली पेरिस ना कस्ट्रमाइज पर्फियूम आउता होई तमने पोसाई नो शके तो दरेक व्यक्ती ना अलग-अलग शोख होई जरूई ना थी बदाने रोकडा कैशत दोता होई केश लेशेना माटे मानस अगेन गई गवस्तूद लेवानी नू तो गिफ्ट्स मड़ती होई तमने वी कोई ओके जे खाली तमें करो चो शूँ को केवी इंफोर्मेशन आपो चो काई केवा गुरक दंदा थावा दियो चो के जेना थी पेलाने फाइदो था तो ओई कोंफिक्ट ओफ इंट्रेस थाई शके पोस्ट रिटार्मेंट ओफर होई हमना बहु चर्चिद मुद्धो छे के आईएस ओफिसर के पची कोई सरकारी बैंक ना चेर्मेन रिटायर था या पची कोई प्राइवेट बैंक जोईन करें तो आने कोंफिक्ट ओफ इंट्रेस गणू ओके नहीं अज यह त्यारे चर्चान मुद्धो छे जाहर चे सरकारी न थी किदू जाहर एटले पबलिक ना इंट्रेस्ट जेमा होई ही मैं जफिक्सिंग कई शको कोंफिक्ट ओफ इंट्रेस इतना टकराओ छे तो कई री टेक्नोलोजी थीज करो गण बदू थावा में डू चे ग्रासरूट लेवल नू करॉप्शन दिमे धिमे खतम थाई जासे भारत मा थी हां पची टोपना लेवल नू करॉप्शन तो दरेक देशमा होई है अमेरिका माई छे इंग्लेंड माई चे बदे चे एवनो विचार के कागडा बदे काडा जोई हां तो ट्रांस्परेंसी टेक्नोलोजी एक खास करी शके सरकारी करमचारियों बदा तमाम आखा तमामे तमाम डिपार्टमेंट ना जेटकला सरकारी करमचारी चे दर वर्षे पोतानी संपत्ती गोशीत करे वेबसाइट उपर आने पच्छी म करे तो बहु सारो टरीको चे करपशन रुखवानौ अवेरनेस तो लखवानी चे लखवानी चे लखवानी चे लगभगतरे,偉याक लगभग अनसर्मा अवेरनेस नो इश्यू सोल्लूशट पूई छोः तियां अवेरनेस, जंद्स, जन्ता माजटली जागुरुकता वध परदानमंत्री कार्याले मां परियाद करी शको तावड तो वकारवाई थाती होई चे गणा बदा पोर्टल्स होई छे गणा बदा पिला विंडोज होई छे एक बुधवारे लागतो होई सामान्य जन्तानी सभा अलग अलग स्टेट मा अलग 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 दीवस होई छे तो अवेर्नेस फेलावानी खुब जरूचे विजो एक खास ट्रांसफर दर थोड़ाक समय थाती रेवी जोई है कोई एक गाम्मा जो कोई एक अदिकारी अड़ो जमावी ने बेटो होई तो स आई बदा उड़कता हुए ने तो ए आराम्ती सेटिंग करी शके बिजनेस ना ने बदा डीलिंग करी शके एक खास सजेशन आपे चे विद्यार्थियोंने नहीं गमें होम पोस्टिंग क्या रही नो आपो अक्खा कारिया काड मा जे जिल्ला ना तमें जन्मेला छो जिया तमारू मकान छे परिवार छे ई जिल्ला मा तम ख्यार रही पोस्टिंग ना आपो करण के सुए तिया तमें मोटा था याओ तमने बदा ओड़कता होई तो वदारे चांसी जरे करप्शन ना ओनेस्टी माटे इंसेंटिव आपो एक वात गणा समय ती चाले छे के मानीलो क कोई कलेक्टर पोचानी अंडर एक ब्रिजनु काम, ओर ब्रिजनु काम, पूलनु काम, डेमनु काम पुरू करा वे औने जो ही टाइमसर पुरू था यहाँ जेटलू बजेट संक्शन बजेट मा पती जाई तो एने अमूख पर्सेंटे जेनो इंसेंटिव देवो तो सूधाई honest लोको सिस्टम मां वधारे आऊ से honest लोकों ने honest रेवानों incentive मढ़े से यनों काई वडतर मढ़े से ती हैरे सूधाई ने corrupt लोकों वडतर मंढ़रे और धrichू करब herum को हिरान वद़ारे थाई त्यारे एक गिल्टीं कॉंशेसर नती हो तो लोकोंने के में खोटों कई रूँ छे तो सू है तो सू कोई मारू सू बगाड़ी ले से एना पचीनो क्वेश्चन छे कमिटमेंट डेडिकेशन सोशेल कॉंशेसनेस आर्दकी एथिकल डेटर्मिनेंट्स ओफ सिविल सर्वेंट प्रती बद्धता समर पन अने समाजीक छे तना मने आनुदराक ट्रांसलेशन गड़बल लागे छे पड़वे गणा बदाएवा समझाई तो एक वखत इंगलिश माची लेओ ख्याल आवे लोग सेवकना नाइतिक निर्दार को छे मतलब जरूरी होवा जोई है सिविल सर्वेंट मां एउखी एच्छे ओके तो मैं कीदू हैं आपड़े एक आवा टर्म समुख सर्च करता रेवा कि कया कया टर्म्स जवब मां मड़े ना प्रोफेशन मां मड़े जे लोको दंदो करता हो एने पूजो दिवसरात एक करवा पड़े ते वार भुलावा पड़े सगाओना लगन अटेंड ना करो त्यारे ज़ए याने बिजनेस सजर थाता होई चे बदाई बदू करवा जाओ बदू करता करत बिजनेस ना थाई काई एक वस्तो दुनिया मा एक वस्तो जे तमने तमारे फेवरीट कंपनीनों कोई CEO एने पूछ जो के टली कुर्बानी आपी ती त्या रहे यां पोई चो छे के तमे जे ने सफ़डगणता हो जे ने एने पूछ जो पहली वस्तू अन्ने बीजी वस्त तो कॉंशियसनेस की बीज है कॉंशियसनेस एटले सचेत मन्ती कोई काम करूँ जागरुक रही ने करूँ शू करो चो एने जानी ने करूँ तो सद्गुरु के छे यमे ना शब्दों मां कॉंशियसनेस तो होवी जोई आपड़े लोको गणी वकात इवस्तूने टेंशन ना रूपे समझी लईया ची आखो दीवस जागरुक रहनों जागरुक तो रेवूद जोईया ने काम तरफ हवे एमां कॉंशियसनेस मां हजी एक टर्म इंक्लूड कही रोचे बीजो एक विशेशन एड कही रोचे इछे इछे सोशियल के सोशियल कॉंशियसनेस नो मतलब कॉंशियसनेस तो राखवानी चे हूं सुँ काम करूछू एक वस्तुचे ने कोई पन व्यक्ति ने पूच चो के आप बनी गया तमेजे करो चू यह सु काम करो चू तो गणा बदान जवाब नती कबरोती गणा डोक्टर्स नती कबरोती डोक्टर सु काम बईना डोक्टर कॉंशियसनेस नों एक मतलब डिफाइन कई रोचे के कलेक्टिव सेल्फ अवेरनेस तमें सोसाइटी नों भाग चो तो एनी एक कलेक्टिव सेल्फ अवेरनेस हो भी जोई के मारा करता आ घटक मोटू छे अने हूं एनों भाग चू ओके एन एक्सपिरियंस ओफ community of others.يت मिणी इंटर रिलेटेड़ चे तमेखें कम्मुनुटी अगर जीवी नथी शखवाना है जो देश सुरक्षित चे तोज आपड़े सुरक्षित गएया जो देश प्रगती करें चे तोज आपड़े покуп लोकूने पं250 करी चाने लोक करों फेस कारू पहईलूँ ट्राफिक जाम्मन तकलिप बदा भोगवी छी, गाडी क्यांक अटके तकलिप बदा भोगवी mahdollी छी क्यां गया हो जाहेर जग्याए और लंबी-ंबी भीडनों सामनों करवा पडे स्वह पन्दिस देन द्यालऊप भगवी छी, तो क्या नों YouTube clearly areba? तो नसी न, एक we feeling नी वाद चे, मोधी जी घणी बार quote करे चे पंडित दिन दयालू派 दियाएने, जरूरी चे, इसे उ म्योद करता समश्टी वदारे चरूरी चे व्यश्टी करता समश्टी तो वी फिलिंग सेंस ओफ अस एमा कवी केवा सु मागे छे के आव वी फिलिंग छे अतो असेंस ओफ अस छे इक गणाबदा कल्चरल अने सोश्यल ग्रूप्स मा होई छे तामा कोई ना पूच जो कास्ट माते शू करसू करसूने वाई चालो पेलू सामाजी ग्रूप छे आपड़ो पशू पालकोनू ग्रूप छे करसूने तो बराबर जे बहुत वस्तों चे होवी जोई ए पन अहिया इस सोश्यल कॉंश्येसनेस नो सोश्यल शब्द नो समाज शब्द नो जराक अर्थ मो माटे इस सोसाइटी शब्दनों मतला बहुं मोटो हो जोई एना माटे सोसाइटी बराबर देश होगो जोई परिवार बराबर देश होगो जोई कि ओके गोल तरफ तम्हें बहुस इजीली डाइवर्ट करी शको तम्हें जोजोने कोई पन गनाती माटे के टला मस्त कारेकरम हो थाता होई थे बद्दा लोको आम के टला आम ओत प्रोध था यान योगदान आपता होई तो एटलू डेडिकेशन जाहिर सेवको पोताना काम मा के मनो आपी शटे तम्हें यार जयरे तैयारी करता हो थो त्यारे तो तम्हें आम होई के पास थाई जाओ एक कोख़ पास थाई जाओ बस तो पच्छी इडेडिकेशन इदगस क्या वही जाई चे अच्छानक तम्हें कल्पना करो बे लाग फॉर्म बराई चार लाग फॉर्म बराई यह मां थी पास थावा बडानी संखिया सो तो तम्हें के टला प्रिविलेज्ड ग्रूप मां छो औने पच्छी इपच्छी इ स्पाइडर मेंनों डायलोग चे विट ग्रेड पावर कम्स ग्रेड रिस्पोंसिबिलिटी तो अगेन पेली जे वात अधुरी मुकी ती एना परावू चो गणा बद्धा सामाजी गरीते सफड लोकों ने पूच चो के तम्हें जे करो चो ए सुकाम करो चो बाईना चो ए स सब्सक्राइडर में जोईले जोने गयाता बनावा डॉक्टर्ज ने जोईले जो गणी जगी आये बनता ता त्यारे हमो तुक ओ ओ ओ ओ दुनिया बडली ना खीस अने पची पैसा साथे एटला अटैच थाई जाई के तम निम्हाई के आ करवा माटे नो ता बहिना याद क करो जाराक जियारे तैयारी करता था त्यारे सूख हेतू हतो ओके तो तम्हें कोना माते काम करो चो औने एक मोदी जी अगें गणिवार केच है के बनने से जादा ज़रूरी करना है तम्हें सूख करवा माटे जनम लिदो चिशे इदरेक वेफितिर खबर होई जोई मनें आज बरेक लेते हैं चार बार वेकेशन करने जाते हैं हर बार रिफ्रेश होने जाते हैं मने कि ऐसा कौन सा काम करते हो हर बार फ्रेश होने जाना पड़ता है में दू एक्चुलिस हो चे एनने नानपणती एकजवस्तू सिखडाई वीती के आप बनवानू छे एंजीनियर बनी गया आयेटी मा पास चेग्या डन अवेसू बनवानू पती बनवानू डन शोरी पेकेज लेवानू कोई सारी कंपनी मा नोकर बनवानू डन बनी गया अव बनवानू पती बनवानू दन बनी धैनमी या वैसू बनवानू बाप बनवानू डन तो जे टली बनवानू होतू एटला लिस्तो चेग थे एल्या हवेशू करवानू विकवानू भीचारान खबर ना थी सुकाम विकवर्जिनियर बन खबर्न थी il pleasant डन शोरी नो independent पोतानी जातने आम उला आपड़े केम भाजी ने उठाड़ता होई शाकवाला एम पोतानी भाजी ने वेकेशन ना थपेडा मारी आने उठाड़वानी ट्राई करेचे कारण के सु करवू जही क्यारे विचारू जनो तू बनवा उपर जफोकस करे रो तो तो जो साइब कोई IPS ओफिसर, IS ओफिसर सुसाइड करे ने तो विचारू जो हो के यार समय सु करवा माटे आब आई ना चोई तो विचारू हो कोई पणी व्यक्तिकत कोई अलग होई शाक्या एना उपरों नती जाओ मागतो तो सेल्फ सेटिस्फैक्शन एक कमी होई बराबत तो थाई शाक्या वस्तु ने गवर्मेंट जोब के वी वस्तु जै तो विचार कर जो के वी केटली नो करी होई के जह मा तम्हें रोजना हजारों लोकों ने मदद करी शको तम्हारी एक साइंती हजारों लोकों नो जीव बची शके हजारों लोकों नो जीव जई शके कोरोना जेवी महामारी अपवाद रूप से माँ नथी बात करतो दर वर्शे वरसाद आवे तेरे चिकन गुनिया क्यों डेंग्यू क्यों एनी सीजन आउती जोई से, तमे जो गामना मामलत्दार हो, कलेक्टर हो, अने खाली समय सर फोगिं करावी नाखो ने मिनिसिपल कमिश्नर होई, खाली समय सर फोगिं करावी नाखो, तो सेकड़ो लोको नो जीव बच्चा भी श तो आटलू इंपोर्टन्ट काम करो छो, तो तमने सेल्फ सेटिस्फेक्शन होवू केटलू जोई है, एक अमेरिकाना रिटाइड राष्टपती, बुद्पूरो राष्टपती हता, वुद्रो विल्सन, येनू के उजे, रिटाइर थाया, पच्छी ये, पबलिक अड्मि पबलिक अड्मिनिस्ट्रेशन नी स्टडीज मां गणा बदा मावेलू छे, ज्यारे चेलेंजिंग जोब नो होई ने, त्यारे मानस नेम धाई गवयामा काई मड़तू नो छी तो पस इपाई साकमा होई, चो जाहर सेवकोनी जोब मां तो डेली चेलेंजी जेटली होई च तो आब बदू कही, करॉप्शन ने बदू गोतवानी जरूर ना पड़े तोमारे, नेक्स्ट क्वेस्टिन पुई छोचे, गंधी जी ना सिद्धान्तू परनो छे, इन दा सोसाइटी, पीपल फोकसिंग ओन एंड्ज रादर दन मेंस, इस वरिसम ट्रेंट, लोकोनू ध् ले लक्षांक उपर केंदरी थोओ, चिंता जनक छे, चर्चा करो, गंधी जी ओल्वेस केता, के पेली वाद तो स्वात सेनी थाई छे, एक हई दो, एंड्ज रादर दन मेंस, एटले, गंधी जी एवू केता, के तमारे कया लक्षे उपर पोचवू छे, इज एटलो जरू इपन छे, के लक्षे सुधी नो पोचवानो रस्तो तमारो केटलो योग्या छे, एटले, अपड़े वाद थाई छे, के जो लक्षे सारू होई, तो एना सुधी ना पोचवानना रस्तामा थोडू छूट छाट लिदी होई, एटले, जरा गंवे वो रस्तो लिदो होई, पन अल्टिमेट गोल तमारो सारो होई, तो चाले, गांधी जी होँ केचे के लक्षे गंवे टलू महान होई, जो लक्षे सुधी पोचवानना रस्ता उपर बांचूट करी होई, क्या ही सिद्धान तो मा, क्या ही उपर नीचे कईरू होई, तो ये पन खराब छे, ये हम के आइडियलिस्ट लोको चालती वक्ते पन पोताना आदर्शों नो चुके, नई, आ काम हूँ नई अज करूँ, अने प्रेग्मेटिक लोको सु विचारे, के अतियारे आ काम करवा माटे आटली बान छोड कर वी जरूई छे सिद्धान तो मा, तो एक करी नाखे, एनो ध्या चान वदारे रस्ता उपर होई, के मारो रस्तो बराबर रज रेवो जो ये, पच्छी हूँ टार्गेट मा बान छोड करी चाल से, तो जेम के प्रेग्मेटिस्ट ना उदाहरनों, चानकिया प्रेग्मेटिक कही शको तमें, चानकिया गणी बद्य विवस्तू करीती जे, वस्तू तमे आदर्शवादी ना खई शको, पण एनो लक्षय हमेशा सारो हतो, भारत ने सारो समराट देवानों, अने अखंड भारत उबू करवानों, तो एना मट्टे चानकिया, साम, दान, दंड, भेध, बद्धी नीची नूप्यों करवानों, बदी नीची नूप्य कृष्ण भगवान ख्यालत चे आपड़े, नीची नोप्यों तोडवावामा पेला नो ता, पंड, सामे ना लोको ए नीची नोप्यों तोड़ापछी आवी जाजोवे, ओके, तो एने केवाए प्रेग्मेटिक, आदुनिक बारत मां काओ तो गांधी नेहरूने आइडिय करता, नेहरूने दियान सुवतू, मीन्ज उपर, लक्षे तो सारू छे, चालो, भारत अखंड बनावू छे, बहुत सारू लक्षे छे, पन गांधी नेहरूने के वुशू छे, नाई, रस्तो पन सार रोज लेशू, एटले गांधी जी ने आजादी जोती ती पन मारा सत् सुभाष चंद्रबोज कई शक ओता मैं, प्रेगमेटिक लोकों उता, सुभाष चंद्रबोज ही लनो साथ ली दो, गांधी जी चिंगी मानो ले, सुभाष चंद्रबोज छे ले स्टैली ने मडवा जाता था, छे रे प्लेन क्रेश था यू क्यारे, तो स्टैली ने तो ही मित्र इंटरनेशनल सॉरी फोरेन कंट्रीज मा तो आवो इलोको बेद करता ना थी आए इलोको माटे बहु नवो कंसेप्ट चे ओके तो त्याना थिंकर्स बद्धा के जे गम में ही करो येन प्रकारेन लक्षय सिद्ध थाऊ जो विजुकाहीनी तो जेम के माक्यावली नी ए यार शे जिन्पिंग कंट्फूशियस उपर बहु फोकस करे जे गणा देश्वमां कंट्फूशियस इंस्टिटूट खोलेला जे त्यानी उनिवरस्टी मा एक सुन्जू आट ओफ वोर करीने बुक चे बहु फेमस चे गणा भारतियों वादता हो ये माक्यावेली इन वा यार बाप तो बदानो तो अगेन अवे आटली भात थाई गई आपड़ी चमरा मनमा एम ठाई के नाई बराबर छे लक्षय साचो होई रस्तो गम में ते अपना वो चाले ज्यारे इक कॉज राष्ट्रिया छे ने राष्ट्र ने उचाई सुधी पोचाडवा माटे छे त अपने पना घुरू लागे छे ओके एटले गणी बदी वस्तो उपर आधार राखे के एक तो एना उपयोग नी डिगरी के टली छे ओके साव एम जम एम तेले वाग्यू चीटिंग करी इन जीती शाज तो केटलू योग्या छे ये जराक विचारू पड़े अने बेजी व तरवानी ज नजर लक्से उपर जोविज ओई, कि नई लक्से उपर नजर राखो अपन रस्ता उपर तो नजर ओविच जोई है रस्तो सार रोज लेवानो तो एवा कोई सिंगल आंसर न होई, कई्या सर्कम्स्टांस चे त्यार रे कई स्थिती चे एना उपर आपड़ा क्रिमिनल लोमा सुपरीम कोटे गणी वकत की देलू छे के बाई केस बाई केस बाई केस बेजी इस उपर नकी थाई के त्यारे स्थिती सुम हती अने पेलो गुनेगार सु करी शक्तो तो अने सु कई रूए अत्वा विक्टिम के जे की होई आरोपी ओके तो एमां शेड़ ऑ ग्रे अोई एक करवो पले अच्छों बलेक हो इन ऐधन्टिफाई करवो पले आमा ब्लेक एन वाइड न वाइड ना होई आ क्रिष्ण बगवान नों चरित्र गणा लोको समझी नाथी शक्ता आ रोपो लगावे कि चीटिंग करी थी नाथी पलानु करू तो ए प्रश्टाचार न अरोब भी तो ने अगांदी जी ने क्रिश्न बगवान न थी तो करो कारण के बाई एनी जज़्मेंटल लेबिलिटी जे हती तमारी होवी जरूरी न थी तो case by case basis उपर आधार राखे आवा questions मों conclusion लखो जरूरी न थी कोई open ended answer चोड़ी शाफोचो नेक्स्ट क्वेश्टाचार न आरोपोने ताडवा मते गणी बख़त जाहर सेवको काई नेड़न यद मोले status quo जाडवी राखे काम अधनी करू तो करूप आरोप नहीं लागे तो एना कारणे एक administrative paralysis नी समस्या था थी administrative paralysis तमारो administration की काम अधनी करतू करूप आरोप क्या रे लागे है करो तो खोटू थाई नहीं करूड न थी आपड़े तो आने एना करणे ग्रोथ ने एने development ने असर थाई छे तो एना एनी चर्चा करो तो एक सौथी पेली वस्तू आपड़े जाहर सेवकों ने जेटली गाड़ो देता होई येची अने बद्दी वक्ते साची नतीर होती जाहर सेवक काम तो बिचारो मनती करता होई ने त्यारे सरकारी नोकरों ने खुब गाड़ो देता होई भरती थाई पची खबर बड़े जाहर सेवक काम तो बिचारो मनती करेचे पन प्रोब्लेम सच गणी वक्त चेलेंज इस एकली मोटी होई छे के एना काम देखाता ना थी अत्व तो चेलेंज पूरी थाई त्या नवी चेलेंज आवी गई पाची तो जनता गणी वर ठेंक लेशो ये थाई यूई मूखी दियो गया न कि पड़ें तो एनिहाओ तो पब्लिक परसेप्शन गणी वक्त जुदू होई छे अने गणी वक्त जाहिर सेवकों ने पब्लिक परसेप्शन ना कारणे लोकों ना जन्मानस ना कारणे पन आ एक प्रोब्लेम था तो होई के गम्मेटली इमांदारी थी तमें ब्रिज कि स्टेटस को जड़वीरा को तेल ले वाग्यु मारा काम मा पूरु नही थाई मारा टाइम मा बीज वाविन पूरु करसेए जैर पूरु थाई तयार वधू गाड़ू पड़े अत्वा तो इक्चॉल प्रेशर तमें फिल करो ने जाहिर सेवक नु तो घणी वक्त तम भ स्थिती बहु अलग होई चे ओके सिविल सर्वंट्स चे जानिता चे गोशलो अप्रोच माटे एकली दिमी गतिये काम करे के मारे काम करू नो पड़े अमें तो जोता होई जी चोकराव तयारी करवा आवे त्यारनी मेंटालिटी अवी होई के एक वकद सरकारी नोकरी लागे एटले काम करू ने इन पगार मोडे तो एक अंगरे जोई सिस्टम बना वी ग्याच चे अपले हजी सुधी चेंज नती थाई ओके अवे दिमें दिमें घणा चेंजी जाओ ता जाई चे तो एक तो आरोप्तो चे दी लोकों माथे के गोशलो अप्रोच थी जाता जोई चे गणी वकद सु थातू होई के सिविल सर्वंटी मांदार होई सरकारी करमचारी मांदार चे ने काम करूँ छे पन गणी वकद नेता ने न करूँ होई काम इलोको स्टेटस कोईस्ट होई नेता इच्ता नोई के प्रोब्लेम सॉल थाई जाई जो प्रोब्लेम सॉल थाई जाई तो आउता इलेक्षन माँ वोट काया मुद्दे मांगशुं। नक्सल बेल्ट माँ खुब जो आमडे लीचे आवस्तु हां। गणी वखत को सारो पोलीस ओफिसर ग्यो वही ने हम किये के बाई आटलू आटलू कर्सु तो प्रोब्लेम सॉल थाई हम छे आने उपर थी नेता करवाड नो दियाने बाउकर तो आलू पाड़ीं ट्रांसफर करी दो। थाई शाके गणी वखत तमनें थाई के आटला गणा लोको विरोध करता होई जाए आटला वर्षो थी भरती गरीबी जाती केम नथी यम गरीबी नज जाती नेता लोको इच्ता नथी के गरीबी वही जाए। एक सवाल छे वर्षो थी थाई लो कारण सूं होई शके आवा गो स्लो अप्रोच ना स्टेटस कोईस्ट अप्रोच ना के नती करूज नती काम एक तो वर्क एटमोस्फियर खराब होई गणी वक्त मानी लो नवा कोई बरती थाया होई नवा प्रमोट थाई ने गया होई आने खुब बदू काम करूए पन इस जग्यानों वर्क कल्चर जेटलू खराब होई के तमें ताका तो ही करी लो काहीं नहीं करी शकों तो पचीसू थाई दिमें दिमें पोते अपर ठड़ी जाए अच्वा पेलो एक लो बीचारों मेनत करे जे पर बीजा कोई सपोर्ट नथी करता तो अल्टिमेटली दोस्तों सेनापती उपर जाए तो एक कारणा होई शके पीयर प्रेशर होई गणी वकत लोकों बेगाजे सहकरमी होई कलीक्स होई बहु प्रेशर करता होई के तो हुँँ छे आटलो बदो जाईम हो जो नथी करूँ काम भाई हमें किदू कह यहां आमध थाई जे आमध थाशे तो जीव अराम करी देवलानू ओके गणी वकत लोकल कल्चर होई उखराब होई गणी तम्हें पहली वेब सीरीज के कोई जोई होई बदी जराक पिंच ओ शोल्ट साथे जोई बदी साच चानू तो रुवाड़ों नसी होतु गणी में वाद करी हैं गणी वर लोकल कल्चर होई आहियां आमध थाई छे ओके आहियां काईदानू पाला नतीत था तो आरोप आवे पाच्छो जेते सरकारी कर्मचारी मां थे के आणे नो कई रू एंजीनियर साइब दारत तो रस्तो बनी जाए पंड बाई ओलो आवीन फोड जाए जाए जेदर वक्ते रस्तो बनावो बनावो ने फोड़ी जाए छे तो कंट्रेक्टेट कंपनी मां थे आवे आई एस मां थे आवे जी एस मां थे आवे गमेते होई बराबर एक बीजो इस्शू छे मोटो के गणी ख़त जनता नी एकली आम तिक्षना नजर होई के जाए बोल कर भी आगरता करूड ना थी बीजो एक कारण होई के परफोर्म करवानू प्रेशर न थी ऊतु आपना सरकारी करमसारियो मत है के तमें सारु काम कर सो के नहीं करो कहाई फेरद नसी बढ़तो तो महें नोकरी जावान नसी पगार घटवानू नसी पगार वजश तो नती पर्फर्म करवानू प्रेशर नती पर्फर्म करवानू इंसेंटिव ओके एक मेजर मेजर लूपोल छे के सरकारी करम जारियों दीमी गतिये काम करता होई छे नू तो सलूशन्स हूँ छे एक तोड ट्रांस्पेरेंसी लावी खुब जरूरी छे गणी उखत मानी लो आटला समय माँ ठैक्नलोजी नू प्योग करी शके जनता साथ डाइरेक समवाद करी शके अवे तो गणा बदा चालू कईरू जे यूट्यूब चैनल पोथा नी होईचे एन पोतानू एक नुकसान चे मने लागे छे आउनारा समय माँ कदा जी पीसी क्वेस्चन पुछी गणा बदा ओफीसर जे आम पो चाने दबंगी जाहर करवा माटे यूट्यूब चैनल जाए चालू कई रीजान गणी बर काँ इनोग तो इरेड पाड़ता हो इरेड जो इन तमने में थेगा मां कई रेड पाइड आजे वह तु तो एनिहाओ सारा परपस माटे उप्यों करि करें काम नूँ अदित करावे परफोर्मन्स अदिट था है सोचाल अदित थाई सोचाल अदित अटल एक समाझ मां एंड दिलीवरी थाई छेक या नई छेक सुधी डुलीवरी थाई छेक नहिं एक मोट्टू सॉलूशन चे पॉलिटिकल विल नेता बदले C.E.M. बदले P.E.M. बदले तो गणी वखत अपड़े जोही है चिए कि इनी मशीनरी हती जे पेला काम नोती करती है भे मेंडी करवा फरी पाचो P.E.M. बदले C.E.M. बदले आपड़े जोही है कि हो अवे काम नती करती तो गणी वखत शु नेताने बान नव पड़ती होई तो उल्टा सीनारियो पन जोवां मड़े के पांच वरश निकडी जाए आखे आखा सरकार ना अने कई काम अज नो करवा दिया ये सोफीसर एटली आटी गुटी काड़े के सार एक चाही बाम करसूंदो आम था से नाम करसूंदो फलाना नती परफोर्मंस करवानों इंसेंटिव नती परफोर्मंस करवानों प्रेशर तो एक अप्रेजल सिस्टम व्यवस्थित चालू थाई के दर बे वर्शे तरन वर्शे कया ओफीसरे के टलू काम कई रू तमरों यां पोस्टिंग थायो तू तू प्यां काम सू करीने आई तो एना आदारे प्रमोशन करो तमें तो आनू जराकजी प्रोसेस थोड़ीक विस्तरूत थाई ट्रांस्पेरेंट बने प्रोसेस अधिकारियोंने खबर पड़े के बाई ओलो आटला माटे प्रमोट थाई यो वासरस काम करी नाई वो तो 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 बिजा लोकोंने पन मजा आवे जनता ने सरकार वचे डायलोग करे समवाद करे के बाई जो आटलू काम थयू छे एना आटला पाई सा देवाया चे थातू रेतू होई चे ओके तो आटला के पॉइंट छे नेक्स्ट क्वेस्चन छे क्लाइमेट ज स्टिस ऊपर पर है परीश क्लामेट पेक रइक्ट मानी वाद था है टी क्लामीट ज स्टिस है बराबर एक परति बाव चे जिना दी ब्दा लोकों ने नहीं था से बदाने समान ता थी बदा नी साथे विभार था से तो एक ग्लोबल वर्मिंग नी क्लाइमेट चेंज नी समस्या चाले छे आपड़े बदा ने ख्याल छे अने अक्लाइमेट जस्टिस से नी वात करे छे के सत्तर सो पच्चास थी जी आरती इंडस्ट्रियल एवोलूशन चालू था यू यूरोप मा तो त्यारती जे यूरोप अपना देशो ये 25 कमाईली दा कॉल्सो बढ़वानोचा लू कईरो पोल्यूशन इलोको करता दा पैसा कमाईली दा बहरत छे आफरीका छे साओथ अमेरीका छे जे अत्यारे बदा गरीब देशो चे डेवलबपिंग देशो चे ये त्यारे तो आलोको नी कॉलोनी अता अवे परियावरण नी समसिया एवी विक्राड थाई गई छे अने भारत नो चाइना नो साउथ अमेरिका अफरीका नो अवे चेक तो पैसा दार थावानो समय आई वो त्यारे तमें क्यों चो के कोल सो नहीं बाडो आने तमें ता बड़तो रिनुवेबल एनर्जी तरफ शि आने रिते चालो डेवलप थाई गियू पण आ वात आपड़े करियेची ये 2022 मां आ मुद्धो इलोको लड़ेचे त्री स्वरश थी तो इलोको ये त्यारेज गई दीजूतू के नहीं तमें पोड़ीलियो तमारी ते रिनुवेबल एनर्जी कर नाखो एनी पासे टेक्नो देवा मागता नतायना माटे पैसा देवा मागता उपर थी कंडिशन लगावता ता के तमारू कोल्सानू बढ़तन गटाड़ों कार्बन एमिशन गटाड़ों तो क्लाइमेट जस्टिस सू किये छे के बाई आटला वरस्त में कोल्सो बाड़ीने पैसा कमाई ली दा तो कंदाज छे तो के 1.6 ट्रिलियन टन जे माथी 25 का एकलू अमेरिका है कही रूँछे आखा इतिहास ना टोटल कार्बंडा योग साइड मा 25 का योगदान अमेरिकानू छे हजी तमने जराक परस्पेक्टिव माटे कऊ अमेरिकानी वस्ती मात्र 323 करोड गेवी छे दुनिया साडा शााच सो करोड छे एकले तमेे कई शको के अमेरिकानी वस्ती दुनियानी वस्तीना 5 टका इनुछे चार साडा चार टका जे मारिवी वस्ती छे अने 25 टका कार्बं डायोकसाइड नूँ एमीशे इलो कोई करे लू चे चाईना ये बस्या शो टन कार्बं डिलें टन अनुचे 400 बिलियन टन, चाइना ये 200 बिलियन टन कारबन डायोकसाईड नूँच सर्जन कही रूचे एमिशन कही रूचे छेला 40 वरश्मा, चाइना नी ग्रोज स्टोरी छेला 40 वरश्ती चालू थाईचे, योरोप एकलाए 500 चाउद टन कही रूचे, अने भारते मात्र 48 बि भी वस्ती चे, बिजी वस्तू, भारत नी आपणे वाद थाईएम 200 वरश्ना अंग्रेजोना शासनना कारणे, भारत तो इंडस्ट्रियालाइजेशन करी नू तू शाईखू, भारत नू अध्योगी की करणी लोको ये खतम करी नाईखू, जे आपणी हेंडलूम ने नुक्सान चालू थाईँ, तो मोधी जी एक गणी वकट की देलू छे, क्लाइमेट जस्टिस तो नीड ओव दी आर छे, जरूरी छे, अने एना थी तमारे एवू एक मिकेनिजम लावानी जरूर छे, जेना थी विकास शील देशोने, डेवलपिंग कंट्रीज ने नुक्स अननो थाई, अन्याई नो थाई, देर इस नो इंजस्टिस, ओके, बीजी एक भारती डिमांड रहे ली छे, के डेवलप्ड देशो हो हे, पोतानी जी डीपी नो एट लीस्ट एक टको, आवा बदा ग्रीन प्रोजेक्ट्स ना फाइनांसिंग माटे अपो जोहे, के जेमके सोलार पेनल थाती होए, रिनुवेबल एनर्जी ना बिजाबदा रस्ता थाता होए, इलेक्ट्रिक वहिकल माटे मदद करो, ओके, तो आँ भारते हम्मेशा थी डिमांड करेली छे, एक टको बदेवा राधी न थी ये लोको, पस्चिम ना लोको ये बड़तन तो बेफाम क खाली मीटिंग करी थी, कि हाँ ओके, क्लाइमेट समस्या जवु काई छे, पन खास काई काम काईरू नो तु इलोकोए, अने काम चालू काईरू इलोकोए, ओगणी सो बानू मा रियोडी जनेरों मा अर्थ समिट थाई थी, त्यार थी तो स्विकर्वानू चालू काईरू क कि ओके, क्लाइमेट चेंज जवी समस्या जचे, तमने मस्त वाद काऊ, अमेरिका मा बे पार्टी चे, रिपबलिकन डेमोक्राट, रिपबलिकन पार्टी हजी नथी मानती, गणा बदा नेता हो, कि क्लाइमेट चेंज जवु काई छे, इलोको गणा वर्षों सु दियो आर लगाई वो छे, कि आर रशियन साइन्टिस्ट नो गत अकड़ू छे, अने हमना जे छेला राष्टपती गए आ डॉनल्ड ट्रम्प, एने तो एउ कि दू तू ग्लोबल वर्मिंग वेर इस, वेर आट जाओ, वेर इस ग्लोबल वर्मिंग, काण के गया वर्षे, एमना कार आइमेट चेंज होई तो ठंडी पन अतिशाई पड़ी शाके, गर्मी पन अतिशाई पड़ी शाके, आने इलोकोंने गर्मी सहन नोती करवी पड़ती क्या रही, एटले पाच्या आपड़ा कठणाई आपड़ा नसीब नी, कि आपड़ा देशों मा गर्मी अल्रेडी पड चेंज होई तो आपड़े बे डिगरी टेंपरेचर पन वदे तो आपड़ी हालत खराब थी जाए, इलोकोंने पाट डिगरी टेंपरेचर वजे तेने मज़ा आवे, ओहो, चालो, कूलीं करवू, हीटिंग करवू होच्छू, तो ऐए एक समस्य आजे, नता मानता, घणो अब दो लांबो समय सु भी, तो आपड़े कहिए छी, के बाई, तमारी पासे लक्जरी चे, पैसो कमाई ली दो चे, इंडस्ट्री बदी एस्टाबलिश करी ली दी चे, तो हवे डी इंडस्ट्री अलाइज करवानों, तमारी पासे ओप्शन चे, अमें तो जी चालूज क बीजी वस्तू, आपने बीजी एक आर्ग्यूमेंट करिये छी है, के भारत अतियारे थर्ड लार्जेस्ट करवन डायोकसाइड नू एमिटर छे, थर्ड लार्जेस्ट पल्यूटर दुनिया नू कई शको तमें, देश तरीके जो वो तो, जो यूरोप ने एक ब्लोक तरी के जो वो तो भारत नू नमबर चोथ हो आवे, परण एनीहाॉव तो आपणे कहिये थी थी के भाई, अमार रहेंक त्री जो बण वस्ती जो वो तमें, तो पर के पीटा करबन अमिशन से, दरवर्षे, सोड टन कारबन डायोकसाइड एक व्यक्ति करे थे, चाइना नू आठ गणी एनरजी खपत करें चें आठ गणी तो भारत एक ग्रूप बनावेलू चे एनू नाम चे लाइक माइंडेट डेवलपिंग कंट्रीज एमा 24 देशों चे आने आपड़ा देशों मड़ी आने आ टाइप नू प्रेशर लगावी चे डेवलप्ड देशों माथे के न पैरिस क्लाइमेट पैक्ट जे था ही बेजार पंदर मा एमा थी डॉनल्ड ट्रम्प जे रे विड्रो कई रू के अमें नई रही आमा इंसिडेंटली तेट दीव से मोदी जी पैरिस मा जता अने मीडिया ये पुई चू के अमेरिका ये विड्रो कई रू छे तो भारत नो सु स्टेंड चे मोदीय की तू बाई अमें कई तमारा कारणे नथी एन्वार्मेंट नू काम करता अमें तो अजारो वर्षों थी प्रकृती पुजा कज रहेला ची तमें मस्ती उडाडता था के पेगंस चे आलोको प्रकृती नी पुजा करे चे तमें अमने तुच गणत अमारू प्रकृती प्रतियनू डेडिकेशन चे आपड़े कईये ची यह सु ब्रीदिंग स्पेस मा गिये ची यह के बाई सद्दर थाई जाए त्यां सु दी जराक अमारी उपर उचु प्रेशर लगावो अने तमें वदू नुक्सान कई रूँ जे तो भरपाई करवानी तो LMDC मां इंडिया, चाइना, फिलिपाइस, मुलेशिया जेवा देशों पन सब्याट छे है हमना जे छेली क्लाइमेट समिट थाई ग्लास्कोव मां स्कोटलेंड मां एमां मोदी जी ये पंचाम्रूत फर्मूला आई पो छे तो एक तो छे के रिन्यूएबल एनर्जी नूँ आपड़ू केपेसिटी वधी अने 500 गीगावट थाई जासे 2030 मां 25 टका रिन्यूएबल एनर्जी थाई जासे 2030 मां एक बिलियन कार्बन एभी एमिशन आपड़े गटाड़ सु 2030 सु दी मां कार्बन इंटेंसिटी बिलो 45 परसंट करी दे सु 2030 मां कार्बन इंटेंसिटी एटले जीडीपी जे थाती होए आपड़ी एकोनोमी जेटली प्रोग्रेस करती होए एना माटे केटला टका कार्बन डायोकसाइड नूँ एमिशन थाई जे केटलो कोल्सो बाड़ वो जरूरी छे तो इह आपड़े गटाड़ीन 45 टका करिया ची है के मत्र पिस्तालिस्ट का जीडीपी रेसे कार्बन एमिशन वाड़ी बाकीनी 55 टका जीडीपी ग्रीन जीडीपी असे अने नेट जीरो एमिशन कीदू छे बेह जार सित्तेर सुधी मा तो आटली बात आपड़े करेली चे ओल्लेडी यूरोपना देशों नेट जीरो आशा करिया जीए तमने वीडियो मा मज़ा आवी असे कोई सजेशन ओई क्वेश्चन ओई कमेंट सेक्षन मा जान करजो आ वीडियो नो कयो क्वेश्चन सवती वदारे गईमो एपन कमेंट सेक्षन मा जान करजो अन्ने लाइक, शेर, सब्सक्राइब करवानों बुलता न दन्यवाग